Hello friends, welcome to Ash Academy. तो फ्रेंड्स, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आ रहा था कि अब NEET के 2022 के एग्जाम में अप्रोक्सीमेट आप देखो तो 30 डेज टू 40 डेज बचे हैं, ठीक है, 40 डेज से कम ही बचे हैं, तो अप्रोक्सीमेट मान के चलते हैं कि 30 डेज बचे हैं, ठीक है, यानी कि 30 दिन यानी कि एक मंथ बचे हैं। तो क्या अभी भी पॉसिबल है कि हम इन 30 दिनों में जीरो से स्टार्ट करके जो है NEET क्रैक कर सकते हैं, 600 प्लस मार्क्स ला सकते हैं? क्योंकि NEET क्रैक करने का मतलब तो यही ना हो गया कि अगर आप जनरल कैटेगरी हो, ओबीसी कैटेगरी हो, तो 620 प्लस 600 प्लस मार्क्स आपको लाना पड़ेगा। तो क्या ये लास्ट के मंथ में पॉसिबल है या नहीं है? तो आज के इस वीडियो में इसी चीज के बारे में बात करने वाला हूँ। मैं आपको कोई भी फेक होप नहीं दूंगा, जो भी रियलिटी बेस्ड है वही उन्हीं सब चीजों के बारे में बात करूंगा। ऐसा नहीं है कि आपको बस मन बहलाने के लिए, आपको खुश करने के लिए मैं कुछ एक्स्ट्रा मतलब जो नहीं बोलना चाहिए वो मैं बोलूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। जो रियलिटी होने वाला है वही इस वीडियो में बात होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक ऐप के बारे में बताने वाला हूँ।
चाहे कोई क्वेश्चन हो, चाहे कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा हो, बोर्ड्स हो, जेई हो या NEET हो, कोई भी दिक्कत आ रही हो, सॉल्यूशन है फिलो ऐप। अपने डाउट को कभी भी क्लियर करें इन this 3 steps. सबसे पहले इस ऐप को आपको प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको ईज़िली अपने फ़ोन नंबर से साइन अप कर लेना है। फिर आप वहां से जो है आप अपने क्वेश्चन का पिक्चर ले सकते हो या फिर टाइप करके सबमिट कर सकते हो। फिलो ऐप आपको 60 सेकेंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा और आप अपने क्वेश्चन का आंसर वहां से ले सकते हो। तो इस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाओ, डाउनलोड करो और यूज़ करो।
तो देखिए क्या है कि लास्ट के 30 डेज जब बचे हैं तो इसमें क्या होता है कि इसमें अब आपको रिवीजन चाहिए होता है। अब आपको न्यू चैप्टर्स नहीं पढ़ने होते हैं, ठीक है। आपका जो आपने अभी तक पढ़ा है उनका रिवीजन चाहिए होता है। और सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं कि क्या मैं जीरो से स्टार्ट करके, मतलब मैं अभी पढ़ाई एकदम नहीं कर रहा था और सिर्फ अभी 30 दिनों में पढ़ के NEET क्रैक कर सकता हूँ, तो इसका मेरा क्लियर एंड कट जो है आपका आंसर होगा बिल्कुल नहीं, ठीक है। क्योंकि ये जो 30 दिन है इसमें आप कितना भी पढ़ लोगे तो कितना पढ़ लोगे, मैक्सिमम एक दिन में 12 घंटा पढ़ लोगे। तो ये जो है इतना सफिशिएंट नहीं है कि आप पूरा फिजिक्स, पूरा केमिस्ट्री, पूरा बायोलॉजी जो है वो पढ़ लो लास्ट 30 डेज में। ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, बहुत ही मिनिमम चांस है कि ऐसा हो सके, लेकिन बहुत ही कम पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो ये तो आप बिल्कुल मान के चलना कि हाँ मैं लास्ट 30 डेज में पढ़ के 600 प्लस 620 प्लस मार्क्स ले आऊंगा, ये तो नहीं होने वाला है। आप हाँ, अगर आप चाहते हो कि जीरो से जीरो से अभी स्टार्ट करके, हाँ ये मैं है कि 300-400 मार्क्स ले आना चाहते हो तो हाँ डेफिनेटली आप ला सकते हो, इसमें कोई शक नहीं है। 400 मार्क्स तक तो आप डेफिनेटली ला सकते हो, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। क्योंकि देखो अब बायोलॉजी क्वेश्चन जो आते हैं 100% NCERT से आते हैं और वो भी बहुत ईजी लेवल के आते हैं, बहुत डीपली नहीं पूछे जाते हैं। केमिस्ट्री की बात करें थियोरेटिकल आता है, फिजिकल में भी ज्यादा न्यूमेरिकल पूछे नहीं जाते हैं। फिर आपका फिजिक्स में भी ज्यादा आपका थियोरेटिकल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप ऐसा है कि हाँ 300 टू 400 मार्क्स ला सकते हो अगर अभी से आप पढ़ना स्टार्ट करते हो तो। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप अचानक से अभी 30 डेज में पढ़ोगे और जो है अचानक से NEET 2022 में आप 600 प्लस यानी कि 620 प्लस जो है मार्क्स स्कोर कर लोगे, तो ये तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ कि जिनका अभी जो है 600 प्लस मार्क्स आ रहा है, उनको क्या करना है। तो देखिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस अभी से टेस्ट सीरीज देना है और प्रीवियस ईयर पेपर लगाने हैं और आपको बस रिवीजन करते जाना है, ठीक है। इतना रिवाइज करो ताकि आप एग्जाम में जाओ तो बस जो आपने पढ़ा है वो आप एक बार देखो और आंसर उसका आप टिक कर लो। इतना बार आपको बायोलॉजी रिवाइज करना है, वैसे ही फिजिक्स भी केमिस्ट्री भी सब पूरा रिवाइज करना है। फिजिक्स में आपको पूरा फॉर्मूलाज याद करने हैं, बार बार फॉर्मूलाज याद करने, क्योंकि देखो मैं हमेशा बोलता हूँ कि जो फिजिक्स का क्वेश्चन आता है वो फॉर्मूला बेस्ड आता है और आप डेफिनेटली जो है अगर मेहनत करते हो तो और अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो NEET 2022 में, ठीक है। तो ये तो हो गया वो बच्चे जो अभी एकदम अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे थे और उनका लास्ट के साथ पूरे ईयर जो है अच्छे से पढ़े हैं और बस उनका क्या है 30 डेज अच्छा से चला जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि लास्ट के मंथ में बहुत सारे बच्चे पैनिक होकर भी अपना जो है टाइम वेस्ट कर देते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको पैनिक नहीं होना है, काम रहना है और आपको रिवीजन करना है, प्रीवियस ईयर पेपर लगाने हैं और आपका टेस्ट सीरीज देना है, जस्ट इससे ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो आपको इतना करना है। अब मैं उन बच्चों का बात करूंगा जो कि क्रिटिकल रेंज में है, वैसे बच्चे जो 450 प्लस 500 प्लस मार्क्स को अभी स्कोर कर रहे हैं, लेकिन उनका क्या इरादा है कि वो लास्ट के 30 डेज में कुछ ज्यादा मेहनत करके वो भी जो है सिलेक्शन ले, तो ये बिल्कुल पॉसिबल है। ये मैं कहूंगा कि हाँ पॉसिबल है, ठीक है, ये किया जा सकता है। क्योंकि देखो लास्ट का मंथ का जो प्रिपरेशन है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इसमें आप क्या है, जो आप जितना पढ़ते हो उतना आप लास्ट के 2-3 मंथ्स में नहीं पढ़ोगे, इतना आप चाहो तो पढ़ सकते हो। क्योंकि यहाँ क्या होता है, फोकस होते हो आप कि हाँ मेरा नेक्स्ट मंथ में 17 जुलाई को एग्जाम है तो मुझे जल्दी जल्दी सिलेबस कंप्लीट करना है, जल्दी जल्दी पढ़ना है। तो यहाँ पे आप फोकस रहोगे, आप ज्यादा टाइम पढ़ोगे, ठीक है, तभी होगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो आप अगर आप अभी जो हो 400, 450 प्लस, 500 प्लस के मार्क्स पे हो तो आप डेफिनेटली जो है आप अपना मेहनत करके जो है पढ़ाई करके आप जो है 600 प्लस 620 प्लस मार्क्स स्कोर करके डेफिनेटली सिलेक्शन ले सकते हो, ठीक है। करना क्या है आपको, करना ये है कि देखो आपने जो पढ़ लिया है उसको तो रिवाइज करते रहना है, लेकिन हाँ आप इतना भी ध्यान रखना आपने जो 2-3 चैप्टर छोड़ रखा है उसको भी कंप्लीट कर लो, टाइम निकाल के 1-2 घंटा टाइम डेली निकालो और उसको भी कंप्लीट कर लो, ठीक है। कोई भी चैप्टर छोड़ने की जरूरत नहीं है। अब जो है काफी नंबर हाई लाना पड़ता है, तो ऐसा नहीं है कि कोई चैप्टर छोड़ के आप जो है सिलेक्शन ले लोगे, ऐसा नहीं होने वाला है। अब बहुत ही डिफिकल्ट जो है कॉम्पिटिशन है, तो इसमें आपको क्या है सारे सिलेबस कंप्लीट करने हैं, तो ये करना है आपको। और जो है आप पूरे चैप्टर्स कंप्लीट कर लो, रिवाइज कर लो। आपको भी मैं यही कहूंगा रिवाइज करो और चैप्टर कंप्लीट करो, बार बार रिवाइज करो, ठीक है। जो चैप्टर कंप्लीट हो जाता है उसको भी फिर से रिवाइज करो, ठीक है। और साथ में प्रीवियस क्वेश्चन लगाओ और साथ में टेस्ट सीरीज तो आप दे ही रहे होगे, क्योंकि अब लास्ट मंथ बचा है तो अभी तक तो आपने टेस्ट सीरीज बहुत सारा दे भी रखा होगा। अगर नहीं भी दिया तो फिलहाल तो आप डेफिनेटली चालू कर लो, क्योंकि टेस्ट सीरीज ही जो है वो आपको एक लेवल बताएगा कि आप किस लेवल पे हो। और मेरा मानो तो आप ऑफलाइन ही टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना, क्योंकि आपका एग्जाम तो ऑफलाइन होगा। आपको उस सिचुएशन में ढलने के लिए अगर आप पहले से ढले हुए होगे तो आप जो है एग्जाम सेंटर पे जाके पैनिक नहीं होगे, ठीक है। एग्जाम पेपर जब सॉल्व करते रहोगे तो पैनिक नहीं होगे। पहले से आदमी को प्रैक्टिस होना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो ये इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। तो बस यही सारी चीजें मुझे इस वीडियो में बताना था कि आपको क्या, अगर सबसे पहले मैंने क्या बताया, अगर आप जीरो से स्टार्ट करना चाहते हो तो नहीं, आप नहीं क्रैक कर सकते हो NEET 2022। आप अगले ईयर के लिए तैयारी करो, और अगर इतना ही है तो आप बस कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए 300 टू 400 मार्क्स स्कोर कर सकते हो, तो वो कर सकते हो। और मेरा यही सजेशन रहेगा कि आप नेक्स्ट ईयर के लिए अभी से ही तैयारी करना स्टार्ट कर दो। जो 600 प्लस मार्क्स ला रहे हैं उनका तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो बहुत अच्छी पोजीशन पे है, बस उनको रिवाइज करना है, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने हैं, टेस्ट सीरीज सॉल्व करने हैं। और जो 300 मतलब जो अभी 400 500 मार्क्स ला रहे हैं वो उनको बहुत ही मेहनत करने का जरूरत है। अभी लास्ट मंथ में मिनिमम डेली जो है स्टडी 10 our to 12 our का बीच का होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप चीजें ध्यान रखना। तो I hope आपको सारी चीजें समझ में आ गया और इन चीजों को फॉलो करोगे। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन रहता है अभी भी इन चीजों के रिलेटेड तो आप कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करो ताकि उनको भी सारी चीजें पता चल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट्स आपके लिए लाते रहते हैं। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। Thanks for watching.